नमस्कार नमस्कार नमस्कार।
Hello doctor, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में। डॉक्टर, बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करते हैं। हम आई फ्लू की बात कर रहे हैं, एग्जैक्टली ये बीमारी क्या होती है?
आई फ्लू एक सिंपल टर्म है आँखों में इन्फेक्शन हो जाना, जिसको हम कॉमनली पिंक आई या रेड आई भी बोलते हैं। हिंदी में जिस हाँ हिंदी में आँख आना या दुखनी आना भी बोलते हैं।
आँख आना भी हिंदी में हम लोग। हम्म।
ये कई टाइप की होती है जो मोस्ट कॉमनली इस सीज़न में होती है, हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट में। इसका नाम है एडिनोवायरल कंजंक्टिवाइटिस।
अच्छा।
कंजंक्टिवाइटिस का मतलब है अपनी जो आँख की सफ़ेद लेयर है, इसके ऊपर एक झिल्ली होती है ट्रांसपेरेंट, इसमें रेडनेस को हम कंजंक्टिवाइटिस बोलते हैं। ये हो सकती है वायरल इन्फेक्शन की वजह से, बैक्टीरियल, फंगल, एलर्जिक और भी कई प्रकार के इन्फेक्शन हो सकते हैं। कॉमनली जो आई फ्लू होता है वो एडिनोवायरल इन्फेक्शन होता है।
अडीनो वायरस के कारण जो हो रहा है।
एडिनोवायरस के
अच्छा, ये अ, क्या कहते हैं, बहुत ज़्यादा फैलता भी है अ, क्या, क्यों, इसके मतलब क्या कारण है?
ये जो हमारा मानसून सीज़न है इसमें हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होता है, जिसमें एडिनोवायरस की ग्रोथ बहुत रैपिडली होती है, तो इसकी वजह से हमें बहुत कॉमनली इन्फेक्शन इस सीज़न में लगने के चांसेस होते हैं।
हम्म। अच्छा, जैसे कहते हैं ना कि अ, मतलब आप अगर ऐसे में किसी की आँख आई हुई है तो आप उसको अगर आई कांटेक्ट भी अगर उस व्यक्ति से कर ले तो ये फैल जाता है, तो ऐसा भी कुछ है?
हम्म। नहीं नहीं, ये सबसे कॉमन मिथ है।
अच्छा।
आई कांटेक्ट से कभी नहीं फैल सकता। ये हम फोमाइट के थ्रू स्प्रेड होता है। फोमाइट मीन्स कोई भी ऑब्जेक्ट के थ्रू टच करने से फैलता है। जैसे कि एग्जांपल ले लीजिए, मैंने अपनी आई को रब किया और मैंने किसी बॉटल को टच कर लिया, उसे सेम बॉटल को आपने टच कर लिया और अपनी आई को रब कर लिया, तो ये ऐसे टच से ट्रांसफ़र होता है, डायरेक्टली आँख को देखने से नहीं होता।
हम्म।
और एग्जांपल मैं बताता हूँ, जैसे कि आपके फैमिली मेम्बर में किसी को आई इन्फेक्शन है और उन्होंने अपनी आई को रब किया, रिमोट को टच कर लिया, सेम रिमोट को किसी और फैमिली मेम्बर ने टच किया और अपनी आई को टच कर लिया, तो उनको आई फ्लू होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं।
अच्छा। हम्म। शायद इसी कारण ये बहुत ज़्यादा फैलता भी है, क्योंकि अ, मतलब अम, ऐसे ही एक एग्जाम्पल मेरे जहन में आ रहा है कि अगर मेरे, मुझे आई फ्लू है और मैंने अपनी आई को टच करके किसी डोर को टच किया है और उसी को फिर दस लोग और कर रहे हैं आके, तो उनको भी फैल सकता है, राइट?
हम्म, हम्म। बिल्कुल correct, you are absolutely right. हम्म
अ, बहुत से लोग अ, आई फ्लू के दौरान चश्मा भी पहनते हैं, उसका क्या कारण है?
हम्म। चश्मा पहनने का मेन रीज़न ये है कि आई फ्लू में हमें फोटोफोबिया होता है, मतलब लाइट से इरिटेशन होती है, लाइट से वाटरिंग होती है आइज़ में, तो हम डार्क ग्लासेस पहनते हैं कि हमें लाइट इरिटेट ना करे और आई से वाटरिंग ना हो।
अच्छा।
दूसरा एक रीज़न है, डॉक्टर इसलिए प्रिस्क्राइब करते हैं कि आप अपनी आइज़ को फ्रीक्वेंटली टच ना करो।
हम्म।
जैसे कि हमारे जब आई फ्लू होता है तो हमारी आइज़ में इरिटेशन, ईचिंग होती है, तो सबकॉन्शियसली हमारा हाथ आँख पे चला जाता है। तो यदि हम ग्लासेस पहने होंगे तो सबसे पहले ग्लासेस को टच करेगा तो हमें याद आएगा कि आई को टच नहीं करना है, उसकी वजह से फिर वो स्प्रेड नहीं होता।